क्या बोल रहा है यार? यार एक तो हम्माद तुम इतने बावले आदमी हो, तुमसे मैंने एक सवाल मांगा, तुमने मुझे चार तस्वीरें भेज दी और बोल रहा ये नहीं लिखा। क्या नहीं लिखा? तोबा कर लो कसम खुदा की हम्माद। अब ये सनाउल्ला स्टोर भी भेज दिया इस बेचारे ने मुझे, अदनान ट्रेडर भी भेज दिया। मैं बोल रहा हूँ कोई एक एयर भेज तो ये पता नहीं कितने एयर भेज दिए यार। वो अंग्रेज ये बता मेरे बच्चे, शहजाद वाला जो है, मिस्टर शहजाद वाला, ये पास्ट पेपर का कौन सा ईयर है? अच्छा 2013 है, रेगुलर प्राइवेट कुछ नहीं लिखा हुआ, तो इसका मतलब सर ये रेगुलर भी और प्राइवेट भी है। अब मैं मिस्टर शहजाद 2013 वाला सवाल करवा रहा हूं। जिन लोगों के पास सवाल नहीं है वो फर्स्ट ईयर कॉमर्स गर्ल्स और बॉयज का जो कोचिंग का ग्रुप है उस पर सवाल भेज दिया है, काइंडली वहां से इसको देख लें। अब साथ मेरे, मैं और आप साथ Cash Book का फॉर्मेट बनाकर शुरू करेंगे। सर आज आज मैं कंपनी का नाम भी लिखूंगा। सर सर ने सबसे पहले कंपनी का नाम लिखा। सर क्या नाम है? मिस्टर मिस्टर शहजाद। ठीक, क्या ड्रामेबाजी है यार ये। मिस्टर शहजाद क्या बना रहे sir? We are now suppose to make it prepare the three column cash book. हम क्या बना रहे हैं सर? हम Cash Book बना रहे हैं। हम थ्री कॉलम Cash Book बना रहे हैं। आ जाइए जरा सर, फटाफट फॉर्मेट बनाएं और उसे सॉल्व करें। सर ये थ्री कॉलम Cash Book मैं और आप साथ देखने जा रहे हैं। यह आया sir three column Cash Book. ठीक हो गया सर, पहला कॉलम बना डेट, पहला कॉलम बना डेट, दूसरा कॉलम बना पर्टिकुलर्स, फिर बना पोस्ट रेफरेंस, फिर बना सेल्स डिस्काउंट, फिर बना कैश डेबिट और फिर बना बैंक डेबिट सर। उसके बाद आया डेट, फिर आया पर्टिकुलर्स, फिर बना पोस्ट रेफरेंस, पोस्ट रेफरेंस के बाद क्या है यार, कौन है ये, क्या हो गया? हाँ ठीक है अबान, ठीक किया है बेटा। अभी ये कर लो जो करवा रहे हैं, 2013 का सवाल है। ये बन गया सर फॉर्मेट। अब आइए जरा फिल कर लें इसको। डेट, पर्टिकुलर्स, सेल्स डिस्काउंट, फिर आया कैश, कैश के बाद अगला कॉलम आया बैंक, डेट, पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स के बाद आया पीआर, पीआर के बाद आया परचेजेस, परचेजेस, डिस्काउंट, फिर आया कैश क्रेडिट। ठीक हो गया सर, फॉर्मेट बना लिया। अब एक एक करके खुद से शुरू करो, मैं भी कर रहा हूं, आप भी कराएं, साथ करेंगे, आप अपने तौर से शुरू कर दें सर। लेकिन सबसे पहली चीज जो इसके अंदर मुझे और आपको जहन में रखनी है, क्या जहन में रखनी है, जल्दी बोलो जल्दी, क्या जहन में रखनी है कि सर, सर ये ओवरड्राफ्ट का सवाल है, ये ओवरड्राफ्ट का सवाल है। कैश इन हैंड चालीस हजार, कैश एट बैंक पचास हजार, लेकिन ओडी है। तो सर ये देखिए सर कौन सा महीना है, अप्रैल की पहली तारीख, अप्रैल की पहली तारीख को बैलेंस दिया हुआ है। कितना बैलेंस दिया हुआ है सर? ये बैलेंस कैरी फॉरवर्ड दिया हुआ है मेरे बच्चों। कितना कैश का सर? कैश का कैरी फॉरवर्ड है चालीस हजार। अप्रैल की पहली ही तारीख को बैलेंस कैरी फॉरवर्ड एक और दिया हुआ है, बैलेंस कैरी फॉरवर्ड एक और दिया हुआ है, लेकिन अब मैं आगे ब्रैकेट में ओवर ओवरड्राफ्ट लिख रहा हूं ताकि हमें याद रहे कि ये ओडी का बैलेंस है। जल्दी बताओ बैंक का ओवरड्राफ्ट बैलेंस कितना है? पचास हजार। बैंक का ओवरड्राफ्ट बैलेंस कितना है? पचास हजार। यस सर, पचास हजार का बैलेंस है। याद रहे जैसे ही बैलेंस प्रोसीड करोगे एक छोटा सा चेक मार्क टेक मार्क लगा दो दोनों पोस्ट रेफरेंस के कॉलम में। कर लिया भाई सारों ने, कर लिया भाई सारों ने, ये चेक मार्क लगा दिया भाई सारों ने, यस सर लगा दिया। एक ही बात होती है बेटा, carry forward brought, carry forward brought forward बात एक ही है। सीएफ लिखो या बीएफ लिखो बात एक ही है मेरे बेटा। कैरी फॉरवर्ड ब्रॉट फॉरवर्ड बात एक ही है बेटा, बात एक ही है, कोई मसला नहीं है इसको लेकर, कोई परेशानी नहीं है बेटा। अपना Binesh, carry forward brought forward में कोई इशू नहीं है। आगे चले सर, पहली अप्रैल को ही पहला ट्रांजैक्शन एक और हुआ, जरा बताओ पहली ही ट्रांजैक्शन में एक और, पहले ही अप्रैल को पहला ट्रांजैक्शन हुआ, क्या हुआ सर बताइए सर। पहली तारीख को, पहली तारीख को जल्दी बताओ जल्दी, पहली तारीख को क्या हुआ सर? कैश सेल्स किया सर, कैश पर सामान बेचा, कैश पर सामान बेचा तो सेल्स की वजह से, सेल्स की वजह से, सेल्स की वजह से हमारे अकाउंट में पैसा आ गया। हमने कैश पे मर्चेंडाइज बेची, जैसे ही मर्चेंडाइज कैश पर बिकी सर कैश का इनफ्लो हुआ, कैश वाला एसेट बोलिए जल्दी बोलिए, सेल्स की वजह से कैश वाला एसेट बढ़ गया मेरे बच्चों, कितने से सर? सिक्सटी थाउजेंड से, सिक्सटी थाउजेंड से कैश का इनफ्लो हो गया सर, सिक्सटी थाउजेंड से कैश का इनफ्लो हो गया सर। ठीक हो गई बात, आगे चले सर, अगली ट्रांजैक्शन हुई, रिसीव चेक पंद्रह हजार फ्रॉम अ कस्टमर, ठीक है, and deposited into bank, full settlement of his account sixteen thousand. पंद्रह हजार का एक चेक कस्टमर से रिसीव हुआ, वो चेक हमने उसी दिन बैंक में जमा करवा दिया है भाई, उसी दिन बैंक में जमा करवा दिया, ठीक है, लेकिन जो फुल सेटलमेंट था वो सोलह था। टोटल अमाउंट लेना कितना था जल्दी बोलो, टोटल अमाउंट कितना लेना था सर? साठ, हमने सोलह हजार रुपए की टोटल रकम लेनी थी, मिले कितने हैं जल्दी बताइए, मिले कितने हैं सर? मिले हैं हमें, हाँ मिले हैं, कितना मिला है जल्दी बताइए। सर रकम मिली है पंद्रह हजार, तो क्या कोई डिस्काउंट का एलिमेंट है? यस सर, डिस्काउंट का एलिमेंट आ गया है। किस तारीख को मिला है सर? किस तारीख को मिला है? तीन तारीख को मिला है, ठीक, तीन तारीख को रिसीव हुआ है। तो बताओ जो कस्टमर से पैसे मिल रहे हैं ये क्या है आपका, रिसीवेबल है या पेबल है? जल्दी बोलो। सर ये हमारा अकाउंट रिसीवेबल है, अकाउंट रिसीवेबल की वजह से, ठीक। बताओ वो चेक जो मिला था हमें, जो जो अमाउंट मिला था वो हमने कहाँ जमा कराया? सर आपने उसी दिन वो चेक बैंक में जमा कराया, तो सर डिस्काउंट एक हजार रुपये से रिकॉर्ड होगा। डिस्काउंट एक हजार क्योंकि फुल सेटलमेंट जो टोटल अमाउंट हमें लेनी थी वो थी सोलह, लेकिन हमने कलेक्ट किए हैं पंद्रह पूरे सेटलमेंट पे, हमने बकाया हजार रुपए का दिया डिस्काउंट। ठीक हो गया सर। आगे चले, कहता है मिस्टर अबे भाई ये सवाल करवा चुका हूं मैं, ये सवाल करवा चुका हूं मैं। कैसे हम्माद तुम बेवकूफ आदमी हो, मुझसे क्या करवा दिया तुमने? ये सवाल करवाया हुआ है भाई मैंने। अरे यार क्या हो गया यार ये भाई बीनिश तुम भी नहीं बता रही हो यार, करवाया हुआ तो है ये सवाल, तुम लोग लिखते नहीं हो, हम बात तो दीवाने हैं बिल्कुल ही। ये करवाया हुआ सवाल है यार, मेरा ख्याल है ये नहीं करवाया अदनान ट्रेडर। ये बताओ ये वाला करवाया है सनाउल्ला, सनाउल्ला स्टोर वाला करवाया है? सारा टाइम जाया कर दिया मेरा यार। कौन सा नहीं करवाया भाई, पता नहीं क्या यार अम्मा तुम भी यार। हाँ तुमने बताया था यार बेटा, तुम्हारा मैसेज ओवरलुक हो गया, मैंने तुम इतनी बार सर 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 लिख दिया, एक वॉइस मैसेज ही भेज दे बेटा। अबान तू भी बड़ा सीधा आदमी यार, ये तूने छह बार सर लिख दिया, तू एक बार ये वॉइस मैसेज कर देता सर आप ये सवाल करवा चुके हैं तुम्हारा वो। हम्माद तुम तो यार, बीनिश बेटा तुम भी बोल नहीं रही हो यार, अजीब हो। मुझे तो लग रहा है सनाउल्ला वाला भी करवा दिया है मैंने।
तो सनाउल्ला वाला करो भाई, फिर सब गड़बड़ करवा दी। सनाउल्ला वाला सवाल का ईयर बताओ, सनाउल्ला वाला किस ईयर में आया है? सनाउल्ला का सवाल किस ईयर में आया है? सॉरी भाई, ये जो बच्चे हैं ये मैं इनको सनाउल्ला वाला सवाल भेज रहा हूं, ये भेज दिया ग्रुप में यार, सनाउल्ला वाला सवाल भेज दिया। मैं ऊपर कंपनी का नाम चेंज कर रहा हूं भाई, कैश ये शहजाद नहीं है, सनाउल्ला स्टोर्स है। अबे एक बार में लिखा करो, पहले बारह लिखते हो फिर रेगुलर लिखते हो, बेवकूफ। एक बार में लिखो ना 2012 रेगुलर। ये आ गया सर सनाउल्ला स्टोर्स वाला सवाल, और ये ईयर है जनाबे वाला 2012 रेगुलर सवाल में भेज चुका हूं। ये लो भाई, पास्ट पेपर का ईयर है 2012 रेगुलर। ग्रुप के ऊपर जो नए बच्चे हैं जिनका पास्ट पेपर नहीं है वो ग्रुप में देखें, ये सवाल आया हुआ है। अब मैं खाली ये सारा तो मैं डिलीट नहीं करूंगा, बस ये मैं ये, ये जो ऊपर का बैलेंस तो ऐसे ही आएगा, ठीक है। जो चीज़ें एक्स्ट्रा गलत हो गई हैं वो मैं हटाए रहा हूँ, बस वो मैं हटा रहा हूँ। अच्छा, इत्तेफाक से वो सवाल भी जो अभी हम कर रहे हैं ये भी ओवरड्राफ्ट का ही है, तो उसमें बैलेंस तो फिर ऐसे ही लिखेंगे जैसे लिखा हुआ है, तो इसमें कोई ख़ास मसला नहीं है। बस कॉलम भी सारे यही रहेंगे, बस एक थोड़ा सा अमाउंट चेंज करना है। आइए जनाबे वाला करें सनाउल्ला वाला स्टोर। सर सनाउल्ला वाले सवाल के अंदर ज़रा देखिए तो कैश का ओपनिंग बैलेंस पचास हज़ार है, कैश का ओपनिंग बैलेंस पचास हज़ार है, और बैंक का ओपनिंग बैलेंस कितना है सर? कैश का ओपनिंग बैलेंस पचास हज़ार रुपये है और बैंक का ओपनिंग बैलेंस कितना है सर? बैंक का ओपनिंग बैलेंस अगर हम देखें तो वो डेफिनेटली ओवरड्राफ्ट होगा। ज़रा देखते हैं तो कितना बैलेंस है। बैंक का ओवरड्राफ्ट का बैलेंस है दस हज़ार। सर दस हज़ार का बैलेंस है, ठीक है, दस हज़ार का बैलेंस है बैंक के ओवरड्राफ्ट का। ये चलो भाई डिलीट करो इसको और ओवरड्राफ्ट का बैलेंस एक्वायर कर लो सर। ये लिख दिया सर ने दस हजार रुपये ओवरड्राफ्ट का बैलेंस, ठीक हो गया।
यह आ गया सर ओवरड्राफ्ट का बैलेंस। उसके बाद कहते हैं सेल मर्चेंडाइज पचास हजार and deposited eighty percent into bank. Sir पचास हजार रुपए का माल बेचा है, उस पचास हजार का अस्सी परसेंट बैंक में जमा कराया, बकिया बीस परसेंट कहाँ है सर? वो कैश पड़ा होगा। जरा पचास हजार का अस्सी परसेंट निकालो, देखो कैसे निकलेगा। ये देखना सर, पचास हजार रुपए का सामान बेचा, उसका eighty percent multiply by eighty percent bank में जमा कराया, तो ये एटी परसेंट बनेगा कितना सर? ये बनेगा चालीस हजार रुपए। इसका मतलब पचास हजार रुपए की इन्वेंट्री बेची, जिसमें से चालीस हजार कहाँ जमा करा दिए? बैंक में जमा करा दिए। बकाया कितने रह गए? दस हजार, वो कैश के कॉलम में पड़ा रहेगा। ठीक हो गया। जरा देखना किस तरह से करें। महीना है मार्च, अप्रैल नहीं है, मार्च है यार। ये भी करो भैया आप सही। बड़े दुख दिए हमाद तुमने, बहुत दुख दे रहे हो तुम कसम से, बिल्कुल ही। सर ये आ गया मार्च का मंथ, मार्च, सही है सर। मार्च की पहली तारीख को, मार्च की पहली तारीख को हो गया ये बैलेंस दोनों तरफ आ गया। अब आया यहाँ पर रकम आ गई अगली। सर अब ये कौन सी तारीख का इवेंट है? सर ये इत्तेफाक से मार्च की पहली तारीख को हमने पचास हजार की मर्चेंडाइज बेची है। पहली ही तारीख को हमने पचास हजार की मर्चेंडाइज बेची है, जिसमें से हमने, जिसमें से हमने चालीस परसेंट बैंक में जमा कराए, तो ये सेल्स आ गया, कैश के कॉलम में आए दस हजार। सर ये दस हजार कहाँ से आए? ये वो दस हजार हैं जो आपके पास रह गए, क्योंकि बकाया चालीस हजार आप कहाँ जमा करवा चुके? बैंक में। पचास हजार की मर्चेंडाइज बेची, जिसमें से, जिसमें से, जिसमें से चालीस परसेंट, सॉरी अस्सी परसेंट बैंक में जमा कराया, तो वो अस्सी परसेंट कैलकुलेट किया तो रकम बनी चालीस हजार, वो बैंक में जमा हो गया। बकिया दस हजार रुपए का बैलेंस आपके पास कैश ऑन हैंड है। आगे बढ़े, अगला ट्रांजेक्शन देखो, अगला ट्रांजेक्शन देखो। A check of rupees 10,000 issued against invoice number twenty-third, twenty-third February under credit term two by ten and thirty. अब सुनो, एक रसीद, एक इनवॉइस थी, सुनना मेरे बच्चों, एक इनवॉइस थी, एक रसीद थी, एक रसीद, एक इनवॉइस थी। इनवॉइस किसे कहते हैं?
इनवॉइस किसे कहते हैं? डिटेल ऑफ सेल्स को। हमने, हमने कुछ माल खरीदा होगा, उसकी एक रसीद थी हमारे पास, ठीक है। उस इनवॉइस की रकम कितनी थी? उस इनवॉइस पे रकम लिखी हुई थी दस हजार रुपये। ये दस हजार हमें पे करने थे, लेकिन हमने जिससे माल लिया था तेईस फरवरी को, सर किस दिन माल लिया था, इनवॉइस की डेट क्या थी? ट्वेंटी थर्ड फैब, अट्ठाईस फरवरी को हमें उसने एक ऑफर दिया था। इसको कहते हैं, ये जो ऑफर अब मैं लिख रहा हूं इसे कहते हैं क्रेडिट, क्रेडिट टर्म्स, उधार की शराइत थी सर। ये क्या शर्त थी उधार की? उसने हमें ये शर्त दी थी कि भाई देखो उधार पे सामान ले लो, लेकिन two by ten and thirty. उसने बोला टू बाई टेन और बोला एन थर्टी। मैंने बोला भाई ये क्या चीज है, two by ten N thirty, मेरे तो समझ में ही नहीं आई ये बात। उसने बोला रुक जाओ, परेशान ना हो, मैं समझाता हूँ। उसने कहा देखो भाई सामान ले जाओ, कोई चिंता नहीं, पैसे बाद में देना, लेकिन हम तुम्हें एक ऑफर दे रहे हैं, अगर अवेल करना चाहो तो। बताओ भाई क्या ऑफर है? उसने कहा आप ट्वेंटी थर्ड फरवरी को लेकर जा रहे हैं और हम आपको कहते हैं two by ten N thirty. Sir ये two by ten N thirty क्या है? सुनो, अगर दस दिन के अंदर पैसे दे दिए, जिस दिन माल खरीद रहे हो, तेईस फरवरी से लेके आने वाले दस दिन के अंदर, यानी के, यानी के बोलो भाई तेईस फरवरी से लेकर फरवरी के मंथ में कितने दिन होते हैं अमूमन, उनतीस लगा लो या फिर लगा लो अट्ठाईस फरवरी, ठीक है। तो पांच दिन यहां फरवरी के और बकिया पांच दिन मार्च की पांच, यानी कि मार्च की पांच तारीख तक अगर आप हमें पैसे दे देते हैं तो हम आपको दो परसेंट का डिस्काउंट देंगे, टू बाई टेन। अगर डेट ऑफ परचेज से आने वाले दस दिन के अंदर अंदर पैसे दे दिए तो दो परसेंट का डिस्काउंट देंगे। Otherwise N for net, net, net amount pay करोगे, N for no discount will be allowed. If payment made, payment must be made after thirty days. तीस दिन के बाद आके पैसे दे जाना, कोई मसला नहीं। लेकिन अगर डिस्काउंट चाहते हो तो जिस दिन माल खरीद रहे हो उसके आने वाले दस दिन के अंदर अंदर पेमेंट कर दो या दसवें दिन भी पेमेंट कर दो तो हम तुम्हें डिस्काउंट देंगे। अंशरा, अजरा, सरोज बेटा जल्दी ये बताइए सर को। अंशरा बेटा, अंशरा रिजवान, अंशरा रिजवान जल्दी सर को ये बताइए। सरोज, सर को ये बताइए, सर को ये बताइए, जल्दी बताइए सर को, शाबाश जल्दी बताइए, हमने पेमेंट किस तारीख को की है? हमने तीन मार्च को पेमेंट कर दी। बताओ क्या हमने दस दिन के अंदर अंदर पेमेंट कर दी? यस सर, इसका मतलब ये है कि अब आपको कितना परसेंट डिस्काउंट मिलेगा? सर आपको दो परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा क्योंकि आपने पेमेंट दस दिन के अंदर कर दी है। अग्रीड? बोलो क्या हमने पेमेंट दस दिन के अंदर कर दी है? बोलो क्या हमने पेमेंट दस दिन के अंदर कर दी है? ठीक है, जल्दी बोलिए अंशरा, अंशरा, सरोज बेटा जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, क्या दस दिन के अंदर पेमेंट कर दी है? सर तेईस फरवरी को लिया था, अट्ठाईस को फरवरी खत्म हुआ, पांच दिन वहां गए। ठीक है, हमने तीन मार्च को पेमेंट कर दी, इसका मतलब हमने ड्यू डेट के अंदर पेमेंट कर दी है, तो हमें कितना डिस्काउंट मिलेगा? सर दस हजार का दो परसेंट निकालिए जल्दी, कितना होता है? दस हजार का दो परसेंट निकालिए, दो सौ रुपये। ठीक हो गया। जरा बताओ किस डेट को पेमेंट कर रहे हो? सर मार्च की तीन तारीख को, मार्च की तीन तारीख को पेमेंट लगा दी हमने जनाब। बताओ आज जो हम ये पैसे दे रहे हैं, क्या ये हमारी लाइबिलिटी होगी? What it is called, accounts payable. ठीक हो गया, अकाउंट्स पेएबल की वजह से, ठीक, हमारे अकाउंट से पैसा जा रहा है। सर कितने जाएंगे? भाई देने तो दस हजार थे, लेकिन चूंकि दो सौ रुपये का डिस्काउंट मिल गया, हमने देने हैं नौ हजार आठ सौ रुपये। बोलो क्लियर हो गया? बोलो क्लियर हो गया? बोलो बेटा सरोज क्लियर हो गया? बोलो बेटा बीनेश क्लियर हो गया? चलो शाबाश। तो ये इनवॉइस वाला सीन समझ में आ गया सबको? इनवॉइस वाला सीन समझ में आ गया सबको? <coughs> आगे बढ़े सर, डिपो फिर रिसीव चेक ग्यारह हजार from Umair customer against his account in full settlement of his account. ग्यारह हजार एक सौ उमेर से लेने कितने थे? ग्यारह हजार एक सौ रुपये लेने थे। हमने कितने लिए? हमने ग्यारह रुपए लिए और हातिम ताई की कब्र पे लात मार दी, सौ रुपए का डिस्काउंट दे दिया कि जा क्या याद करेगा, सौ रुपए का डिस्काउंट। फैजान, फैजान खुश हो जाओ, सही नहीं सॉरी उमेर खुश हो जाओ। आठ तारीख को हमने पेमेंट कर दी, आठ तारीख को पेमेंट कर दी हमने और तुम्हें डिस्काउंट दे दिया सौ रुपए का। और बोलो क्या चाहिए, मजे करो जाओ। यहाँ रीजन आएगा अकाउंट्स, सर कस्टमर है तो हमें इससे रिसीवेबल, ठीक, ब्रैकेट में नाम दिया हुआ है तो सर ने यू उमेर का इनिशिएट इनिशियल दे दिया। डिस्काउंट कितना आया? सौ रुपए। बताओ चेक दिया है कैश दिया है? बताओ चेक दिया है कैश दिया है? जल्दी बोलो, चेक दिया है कैश दिया है? सर हमने हमने चेक रिसीव किया है। चेक जब तक हमारे पास है हम उसे क्या बोलेंगे? हम उसे क्या बोलेंगे? हम उसे कैश बोलते हैं सर। ठीक हो गया, ठीक हो गया। आगे चले, 18 तारीख को वही चेक बैंक में जमा करा दिया। चेक जब तक हमारे पास था कैश था, आज बैंक में जमा करवा रहा हूं 18 तारीख को, तो कैश से पैसा निकलेगा और कहाँ पहुंचेगा सर? कैश से पैसा निकलेगा, बैंक में पहुंचेगा। वो ग्यारह हजार जो अब तक हमारे पास पड़े थे हमने बैंक में जमा करा दिए। कॉन्ट्रा इफेक्ट बना, कैश वाला एसेट कम हुआ, बैंक वाला एसेट बढ़ गया। किस तारीख को? 18 तारीख को सर, 18 तारीख को कैश की वजह से, सॉरी हाँ नहीं सॉरी, बैंक की वजह से कैश से पैसे कम हो रहे, बैंक की वजह से, बैंक की वजह से कैश से पैसे कम हो रहे। कितने? ग्यारह हजार रुपए। जब तक उमैर का चेक हमारे पास था हमने कैश बोला, आज वो चेक हमने जमा करा दिया बैंक में, तो बैंक में पैसे का इनफ्लो, कैश से आउटफ्लो, बैंक को डेबिट कैश को क्रेडिट किया। आखिरी entry receive three thousand as an advance from Shoaib for the good to be sold after two week. 25 तारीख को हमने, 25 तारीख को हमने, हमने क्या किया? 25 तारीख को हमने एडवांस रिसीव किया है। किससे? हमारे कस्टमर थे शुएब भाई। 25 तारीख को हमने एडवांस रिसीव किया, एडवांस फ्रॉम कस्टमर। <clears throat> कितने का एडवांस रिसीव किया है सर? 3000। कैश वाला एसेट बढ़ गया 3000 से, ठीक है, ठीक हो गया। <clears throat> Withdrew cash from for personal use, फिर हमने 3000 रुपये विड्रू कर लिए पर्सनल यूज के लिए। किस तारीख को? 28 तारीख को। 28 तारीख को ड्राइंग की वजह से पैसा हमारे कैश के अकाउंट से जा रहा कितने से? सवाल तो आसान है। अब क्या करेंगे सर आप? हम फुटिंग बैलेंसिंग करेंगे। जहाँ वैल्यू है वहाँ आखिरी में, आखिरी एक लाइन छोड़ के मार्जिन आमने सामने ड्रॉ कर दो मेरे बच्चों। ये ड्रॉ किया, जरा कॉलम का टोटल तो करना, जरा कॉलम का टोटल तो करना। सर ये आ गया सौ रुपये सौ रुपये का डिस्काउंट, पचास, साठ, सत्तर सत्तर और ये चार हो गए चौहत्तर, सेवेंटी फोर थाउज़ेंड का कैश का बैलेंस है। बैंक में ऐड करो कितना हो गया, फिफ्टी वन थाउज़ेंड का बैंक का बैलेंस है। इसी तरह इधर आ जाओ सामने, डिस्काउंट तो यही दो सौ रुपये आएगा। ये आ गया चौदह हजार रुपये। इससे आगे ये आ गया कितना, नौ नौ, उन्नीस हजार आठ सौ रुपये, उन्नीस हजार आठ सौ रुपये, ऐसे ही है। चलो फिर क्या करेंगे सर, अगेन एक लाइन छोड़ेंगे और मार्जिन ड्रॉ करेंगे, एक लाइन छोड़ेंगे और मार्जिन ड्रॉ करेंगे, आमने सामने ये लाइन छोड़ी, एक लाइन छोड़ी, मार्जिन ड्रॉ कर लिया, आमने सामने, ऊपर एक मार्जिन और नीचे डबल मार्जिन, ऊपर एक मार्जिन और नीचे डबल मार्जिन सर, ये मार्जिन ड्रॉ कर लिया सर। अब बताइए कौन सी साइड बड़ी है, भले बताइए जल्दी बताइए कौन सी साइड बड़ी है सर। डेबिट साइड बड़ी है क्रेडिट सर, डिस्काउंट तो एज इट इज कॉपी हो जाएँगे दोनों। ये आ गया डिस्काउंट सर, ये आ गया डिस्काउंट सर, सौ रुपये इधर आ गए। बोलो कैश की डेबिट साइड बड़ी है या क्रेडिट, जल्दी बताओ कैश की डेबिट साइड बड़ी है क्रेडिट साइड, डेबिट बड़ी है सेवेंटी फोर थाउजेंड से, ये है फिफ्टी वन थाउजेंड से, ये है, ठीक हो गया सर। कैश का भी डेबिट वाला कॉलम बना है, बड़ा है, बैंक का भी बड़ा है, तो हमने फुट में जो जो फुटिंग बनाई है उसमें दोनों तरफ कौन सी वैल्यू रख दी सर, जो बड़ी वैल्यू थी वो रख दी, तो डेबिट साइड बड़ा था तो हमने बड़ी साइड का बैलेंस दोनों तरफ लिख दिया। अब आओ यहाँ भी लिख दिया सेवेंटी फोर थाउजेंड, ठीक, और इधर क्या लिख दिया सर, इधर क्या लिख दिया sir, fifty one thousand rupees, ठीक हो गया। बताओ किस साइड पे कैरी फॉरवर्ड करूं, 74, डेबिट पे भी 74, नीचे भी 74, 74 में से 74 गए, क्या बचेगा, जीरो। लेकिन 14 में से 74 करो माइनस तो कितना बचेगा, बताओ मंथ के एंड में कितना बैलेंस बचेगा, जल्दी बोलो मंथ के एंड में कितना बैलेंस बचेगा। इसका मतलब ये है कि मार्च की कौन सी तारीख, इकतीस तारीख को, कौन सी तारीख मेरे प्यारे बच्चों, इकतीस तारीख को, इकतीस तारीख को कितना बैलेंस कैरी करके लाए, जल्दी बोलो कितना बैलेंस, कैरी फॉरवर्ड करें। जल्दी बोलो कितना बैलेंस कैरी फॉरवर्ड करें सर? हम करेंगे कितना बोलिए जल्दी? सिक्सटी थाउज़ेंड थर्टी थ्री अबे क्या हो गया दीवाने? थर्टी थ्री कहाँ से आ गया? थर्टी इसी तरह अब आओ बैंक में। सर डेबिट वाली साइड तो फिफ्टी वन ही है, क्रेडिट में एटीन नाइनटी वन है। बोलो माइनस करके कितना कैरी फॉरवर्ड आएगा? Thirty one thousand two hundred bank का कैरी फॉरवर्ड आ गया sir. Thirty one thousand two hundred bank का कैरी फॉरवर्ड आ गया सर। जो इस साइड का कैरी फॉरवर्ड बड़ी साइड पे उसे किस नाम से लिखोगे? बताओ मार्च के एंड में जो बैलेंस बचा, मार्च उठाकर किसे दे देगा? मार्च देगा अप्रैल की पहली तारीख को। अप्रैल की पहली तारीख को ये बैलेंस जो पहला पिछला कैरी फॉरवर्ड था, इस साल का बैलेंस बन जाएगा brought forward brought forward. Cash का कितना बैलेंस आया? कैश का ब्रॉड फॉरवर्ड आया सिक्सटी। कैसे? बड़ी साइड में से छोटी साइड को माइनस किया और बड़ी साइड पे नीचे ये लिख दिया थर्टी वन थाउज़ेंड टू हंड्रेड। ठीक हो गया। Thirty one thousand two hundred बोलो ठीक हो गया। अब जहाँ जहाँ कैरी फॉरवर्ड और ब्रॉड फॉरवर्ड का बैलेंस है वहाँ क्या लगा दोगे? सर चेक मार्क लगा देंगे। साढ़े बारह नंबर पूरे हो गए आपके। साढ़े बारह नंबर पूरे हो गए। तो sir carry forward brought forward, अरे हाँ ये वाला ब्रॉड फॉरवर्ड आएगा। सॉरी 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 भाई, ये गलती हो गई मुझसे ये वाली। ये कैरी फॉरवर्ड नहीं आएगा, ये ब्रॉड फॉरवर्ड आएगा पिछला बचा हुआ। सॉरी भाई, आपने बताया भी था किसी ने, मेरे जहन से निकल ये मैंने यहाँ लिख दिया, ये लिख दिया मैंने। बी स्लैश एफ़ और यहाँ पर भी ब्रॉड फॉरवर्ड आएगा, ये वाला, ये भी आएगा। ठीक हो गया भाई, बोलो भाई ठीक हो गया। अंशरा अंशरा, सरोश बेटा जल्दी बोलो। मरियम मरियम तो है ही नहीं। हम्माद, बीनेश, अबान अब्बासी, बोलो बेटा क्लियर है? सरोज बोलेंगी, सरोज का कोई जवाब नहीं आया। सरोज बोलो बेटा, अंशरा बोलो बेटा, सवाल समझ में आ गया?